सरकार की नोटिफिकेशन के बाद करणाल की अनाज मंडी में धान की खरीद शुरू हो गई है लेकिन समस्या ये है कि खरीद के वक्त कोई भी राइस मीलर से साथ नहीं है ऐसे में धान की खरीद तो हो जाएगी लेकिन उसका उठान नहीं होगा और जादा समय मंडी में धान पड़ी रहने के चलते धानकाली हो जाएगी और नुकसान आर्ती और किसान को उठाना पड़ेगा आपको यहां बता दे कि लंबे इंतिजार के बाद आखिर कार मंडी में सरकारी धान की खरीश शुरू हो ही गई है लेकिन किसान और आर्थी अभी भी मुश्किल हालात से गुजर रहा है वो परेशान है परिशानी इस बात की है कि अगर धान की खरीद सरकार में एक कर भी ली तो इसे उठाएगा कोन क्योंकि राइस मीलर्स की अभी भी सरकार के साथ तना तनी चल रही है और इस खरीद में राइस मिलर्स साथ थे नहीं तो ऐसे में सरकार की तरफ से धान की नमी तो चेक कर ली गई पर ये जिमा किसी के लिये नहीं लगाया गया कि इस धान को मंडी से उठाएगा कौन और अगर मंडी से ये धान दो दिन तक खरीद के बाद नहीं उठी तो फिर काली पढ़ चाएगी उसके बाद राइस मिलर्स की तरफ से ये धान ली ही नहीं जाएगी और उसका ठीकरा आड़ती और किसान पर पड़ेगा मंडी में खरीद के दुरान फूड सप्लाई विभाग और माइकेटिंग बोर्ड के अधिकारी तो नजर आए पर राइस मिलर्स ना होने के कारण किसानों और आड़तीों में गुसा बरकरा था करनाल से समचार एक्सप्रेस की रिपोर्ट पहले मीलर करते थे लेकिन अब की बार किया गया कि विभाग का जो ठेकेदार है वो मंडी से उठान करके राइस मिल तक उसको परचाएगा और अब के बार गौर्णन का जो ठेकेदार है जिसने वीड सीजन में गवर्णन का काम किया था उठान समंदित वही कि इतने अंदर आपको यह पैड़ी का उठान करना है यदि वह उस समय में नहीं करता तो फिर उसके उपर जो भी उसका है उसके फाइन हो गयरा है वो सरकार ने निर्थारित किया है उसको रिस्पोंसिबिलिटी फिक्स की है कि उसको प्रफरले ट्रक देने है लेबर देनी करती है तो उसके उसके खरीद कर ली जाएगे आपका नाम समीर वशिष अभी हमारे चोद्र साब ने कहाएगी दाना दाना खरीदा जाएगा तो इन्होंने सिरफ 25-26 कौंटल की डील लगा दी है बिस सुपर आम लेंगे नहीं खेत मेनी के लिए 35 कौंटल उस 9 कौंटल कहा से पल्ले पड़ी रहीगी इसमें पंचमाट 10 कौंटल उसके रहाएगी फिर कहीं हैं काट लो आड़ती है खते में से तो मतलब है सारा जुलम जुल आड़ती कपर है कि अरे कोई बार्दाना ने मिला कोई राई सिमिलर है नहीं कहते हैं हमने खरीद स्टार्ट कर दी क्या ब और यह जीरी जिसका सतरा है सोड़ा है यह वो जीरी है जिसको दो दो तिन दी दिन सुखाये गया तब जागे तरह मोश्चर आए अब किसानों से मारी गुजारिश है कि साफ सुतर और सुखा धान लेकि आए तो आल देखते हैं आप पहला दीन आपी तो बोली शुरू है क्या होता है पहली जो धेरी पर खरीच शुरू हुए उसमें क्या कुछ रहा है ठीक है वो धेरी अपना जो इनके सरकार के जो निय किसानों के लिए कोई अपील पस किसानों से तो यह एपील है कि जो अपनी फसल है साफ सुतर और सुखा के लेकिया ता कि आपे गाने में कोई तिकत नाओ रहा है जो एसे ही लेड़ेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को खिलिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सुश् जोती गादन, वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning, a perfect venue for wedding, launching and parties, Rajgarana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise.